हे गाइस, आज हमारे पास लड्डू गोपाल जी हैं पीतल के। आज मैं इनकी सफाई पूरी तरीके से करने वाला हूं और यह वीडियो आपको इसलिए बना के दिखा रहा हूं क्योंकि आप कभी भी श्रृंगार करवाएंगे तो उसकी सफाई बेहद ज़रूरी हो जाती है। तो गाइस, ये हमारे लड्डू गोपाल लगभग दो इंच से भी कम के छोटे हैं और आज इनकी मैं फुल सफाई करूंगा। तो गाइस प्लीज़ इस वीडियो में हेट कमेंट बिल्कुल ना करें, क्योंकि मैं इनको भगवान नहीं मान के मैं इसको धातु मान के फ़िलहाल सफाई करूंगा, क्योंकि अगर ऐसा नहीं करूंगा तो इनकी पूरी तरीके से सफाई मैं आपको नहीं दिखा पाऊंगा। तो गाइस चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। गाइस मेरे पास एक्शन रिड्यूसर थिनर है और यह थिनर जो है मैं इन पे अप्लाई करूंगा। पहले इसको मैं कटोरी में निकाल लेता हूं और उसके बाद इन पे मैं जितना भी इनकी काली काली जो मैल है ये फुलाने के लिए यह केमिकल बहुत बेहद ज़रूरी है। तो पहले मैं इन पर पूरी तरीके से अप्लाई करूंगा गाइस, और इनको इस मतलब इस कालेपन, इस गंदगी या इस मतलब जमे हुए कुछ भी कह लो गंदगी, तो इसकी मैं पहले मतलब केमिकल लगाऊंगा। एक्शन पावर रिड्यूसर एक तरीके से थिनर है, जो कि यह मैं मार्बल मूर्ति को पुराना पेंट निकालने के लिए और पुरानी से पुरानी गंदगी साफ़ करने के लिए मैं इसको यूज करता हूँ। तो गाइस मैं आज यही अप्लाई करने वाला हूँ और यह मैं अप्लाई पूरी तरीके से कर दिया। अब इसको मैं साइड करता हूँ और मेरे पास एक साफ़ कपड़ा होना चाहिए, और साफ़ कपड़ा ना लेके मैं स्मार्टफोन का ये वाइपर वाइप लिया हूँ, ये कागज़ है मेरे पास था। आप सूती कपड़ा भी ले सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप यही लें। इनकी मैं इस मतलब इस कप कागज़ मान लो या कपड़ा मान लो, इससे मैं सफाई का काम करूँगा। तो गाइस पहले मैं उस केमिकल के सहारे उनको मैंने पूरी तरीके से फुला दिया। अब इस पर मैं इनको धीरे धीरे रगड़ूँगा और जो पेपर नीचे रखा हुआ है गाइस, ये बिल्कुल मैंने न्यू रखा हुआ है। आई ये है मतलब हैंडमेड शीट है जो कि पेंटिंग बनाने वाला है, लेकिन मैंने इनके सफाई के लिए आपको दिखाने के लिए इनको नीचे रखा हूँ। और अभी लास्ट में आप देखना कि ये पेपर मेरा कितना गंदा हो जाता है इनकी सफाई में। तो गाइस अब मैंने वह केमिकल तो हमारे मैल को फुला दिया, लेकिन अब ये मैं नींबू लिया हूँ। आप ऐसा डायरेक्ट नींबू ना रगड़ के अपने भगवान को, आप नींबू का रस निचोड़ लें और उसको ब्रश से भी अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन मैं तो डायरेक्ट नींबू अप्लाई कर रहा हूँ आपको दिखाने के लिए, क्योंकि नींबू अम्लीय क्षार होता है। इसके वजह से इसमें हम जब भी हम किसी जगह गंदगी पर अप्लाई करते हैं तो उस मैल को, उस गंदगी को ये जल्दी फुला देता है। तो अब मैंने उस नींबू के रस से इनके शरीर पर पूरा त्वचा पर लगाया, ताकि एक तरीके से विनेगर का काम कर रहा है। और आप कह सकते हैं बहुत लोग अपनी मूर्ति मतलब पीतल की मूर्ति को सफाई के लिए मतलब एक केमिकल होता है, उसका नाम है गाइस मुझे याद नहीं आ रहा, आप वीडियो में कमेंट करके मुझे बताइए कि आप लोग अपने पीतल की मूर्ति को किस चीज़ से साफ़ करते हैं, और मैं बता दूंगा वो वीडियो को लास्ट में कि वो केमिकल कौन सा है जो कि आम घरों में आम जगह पे भी अप्लाई होती है। तो गाइस अब मैं वो केमिकल अभी मैं बताऊंगा। और इस प्रोसेसिंग को मैं देखा कि ये मैल पूरी तरीके से फूल गई, तो मैंने अपने ये मूर्ति मेकिंग टूल से मैंने इसको क्लीन करना शुरू कर दिया। तो जिस जिस संग पे वो मैल जमा था उस पर सब पे मैं ये अप्लाई करूँगा और एक एक मैल को मैं मतलब पूरी तरीके से साफ़ कर दूँगा। फिर थोड़ा सा नींबू का रस लगाऊंगा, इसलिए क्योंकि अगर थोड़ा बहुत मैल और है तो वह बाहर हो जाए। तो गाइस अब देखिए मैंने कपड़े से इसको पोंछ दिया। वही लड्डू गोपाल हैं जो पुरानी हालत में ऐसे थे, अब ये हो गए हैं ऐसे। तो गाइस अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, और चैनल पे अगर आप पहली बार हैं तो सब्सक्राइब, और अगर कोई कमेंट है तो आप ज़रूर कमेंट करें, और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो गाइस अब मेरी वीडियो आप तो कहाँ रंग लाई ये आपके लाइक, कमेंट्स और शेयर से पता चलेगा। तो गाइस अगर ये वाला अगर डेकोरेशन करना चाहते हैं तो वीडियो को मैं ये आपको दे देता हूँ यहाँ पे लास्ट में, आप इसको एक बार जाके विजिट करिए और ऐसा ही डेकोरेशन लड्डू गोपाल जी का आप कर सकते हैं। तो गाइस मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।